Hello students, today we start the topic on Venn diagram. Venn diagram basically होता क्या है, जब भी हम कोई दो सेट लेते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने उठाया set A one two three four, set B one two three, ठीक है। हम कह रहे हैं कि B is a subset of A. B और ए का हमने रिलेशन बताया कि बी हमारा ए का सबसेट है। इसी रिलेशन को अगर मैं डायग्राम से शो करूं तो उसको कहते हैं Venn diagram. ए सेट हमने ले लिया, ए सेट जिसमें एलिमेंट होंगे one two three, and B set ये ले लिया हमने, ठीक है। अभी हम कह रहे हैं कि बी सेट में है one two three element, one two three. अब ये क्योंकि बी सेट जो है वो ए में ही इंक्लूड करा, क्योंकि बी ए में ही कंटेन है, इसलिए वन टू थ्री तो ए के आ चुके, बचा कौन, फोर, तो उसको हम बी से बाहर ले लेंगे। तो इस सबसेट के रिलेशन को अगर मैं डायग्राम से शो करती हूँ तो इसको बोलते हैं Venn Diagram, ठीक है। चलिए अब हम ऐसे ही रिलेशंस के ऊपर जो आप Venn Diagram बनाएंगे, अलग यूनियन, इंटरसेक्शन, सब्ट्रैक्शन जो भी है आपके पास। सबसे पहले डेफिनेशन देखिए, complement of a set. Complement क्या होता है किसी भी सेट का? U is a universal relation, sorry universal set, relation याद आ गया। U is a universal set and A is a subset of U, then A complement, A complement को या तो आप डैश लगा के शो करेंगे या C लिख देते हैं। That means A complement equal to, ये सेट क्या बनेगा, X such that, इसमें X type के नंबर होंगे जो U से बिलोंग करेंगे but X doesn't belongs to A। जो नंबर A complement में आ जाएगा वो नंबर X A में बिलोंग नहीं करेगा, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, U universal set हमने उठा लिया, one two three four five six seven eight, A subset लिया हमने, इसी का सबसेट लेना तो इसी में से नंबर उठाने हैं, वन फोर सेवन, ए हमने इस, इसमें से सबसेट उठा लिया। फर्स्ट कंडीशन कहता है सबसेट होना चाहिए, A is a subset of U, A subset है one four and seven, U में आ रहे हैं हमारे पास। अब हम इसका कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं।
हमने कहा कि x हमारा u में बिलोंग करेगा, यानी कॉम्प्लीमेंट में जो एलिमेंट आएंगे वो u के एलिमेंट आएंगे। कौन से एलिमेंट? जो a में नहीं होंगे। That means u के वो एलिमेंट उठा लेंगे, element of U which doesn't belongs to A. One one को हम स्किप कर देंगे क्योंकि ये ए में आ चुका। टू थ्री फोर को स्किप करेंगे क्योंकि ये ए में आ गया है। इसके बाद उठाएंगे फाइव सिक्स सेवन भी ए में, इसके बाद एट। ये हो गया आपका आपके पास ए कॉम्प्लीमेंट। अब इसी को आपको Venn diagram से शो करना है। यू हमने लिया universal set, A is a subset of this. ये हम कोई ए ले लेते हैं, ए इसका सबसेट है तो इसके अंदर ही इंक्लूड होगा, ठीक है। अब हमें निकालना ए कॉम्प्लीमेंट, यानी कि ये सारे के सारे यू के एलिमेंट हैं और इसमें जो आए हैं वो ए सेट के एलिमेंट है, ए यू के अंदर ही इंक्लूड है, तो ए कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो ए के सारे एलिमेंट्स को छोड़ देंगे और बाकी के जो नंबर रह जाएंगे वो हमारे पास ए कॉम्प्लीमेंट में आ जाएंगे। तो ये बन जाएगा आपके पास ए कॉम्प्लीमेंट। ये जो बाहर वाला एरिया हो जाएगा ये ए कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमें ए कॉम्प्लीमेंट का रिलेशन शो करना है। अगर यहाँ पे ए कॉम्प्लीमेंट का फिर से कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करते हैं, ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट, then क्या करेंगे, ए कॉम्प्लीमेंट ये सेट है, यूनिवर्सल सेट, देखो हम ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो element of U doesn't belongs to A complement, तो इसमें आ जाएंगे आपके पास वन, इसमें नहीं है, टू ए डैश में, यानी कि ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट निकाल रहे हैं ना, तो इसके एलिमेंट्स को हम देखेंगे तो ए डैश टू छोड़ देंगे हम, थ्री नहीं लेंगे, फिर आता है फाइव, फिर सिक्स नहीं लेंगे, फिर आता है सेवन, फिर एट, क्योंकि ये हमारे पास एक कॉम्प्लीमेंट में आ गया। तो ये हो गया ए डैश का डैश अगर निकालते हो तो आपके पास देखो वापस, ओ सॉरी फाइव नहीं फोर लेंगे यहाँ पे हम, थ्री आ गया यहाँ पे, फोर लेंगे क्योंकि फाइव इसमें आ गया, फिर सिक्स नहीं लेंगे, then seven लेंगे, फिर एट नहीं लेंगे, ठीक है। तो ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट आएगा वन फोर सेवन। अब देखिए A one four seven set कौन सा था, ये सेट आपके पास ए, तो ये किसके इक्वल आ गया, ए के इक्वल। यानी हमारे पास प्रॉपर्टी क्या बनती है, ए डैश डैश, अगर हम ए का दो बार कॉम्प्लीमेंट कर देंगे तो वापस हमारा वही सेट आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम करते हैं ए यूनियन ए डैश। अगर हम ए की और ए डैश के यूनियन कर देते हैं तो क्या आंसर आएगा हमारे पास, ए डैश और ये हमारा ए डैश सेट है, ये हमारा ए सेट है। यूनियन में हम सारे एलिमेंट इंक्लूड करते हैं, वन फोर सेवन, फिर two three five six eight. अब ये नंबर देखिए किस, ये सेट किसके इक्वल है, यू के इक्वल है। सारे नंबर वही हैं, ऑर्डर डजेंट मैटर, नंबर वही होने चाहिए, one two three four five six seven eight. तो ये हमारे इक्वल टू आ जाएगा यू के। यानी सेकंड प्रॉपर्टी हमारे पास क्या आ गई कि ए यूनियन ए डैश किसके इक्वल आया, यूनिवर्सल सेट के। ठीक है, if we find out A intersection A dash, A और ए डैश की इंटरसेक्शन करें, इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, कॉमन नंबर उठाते हैं, इन दोनों में जो कॉमन एलिमेंट है वो हम इंटरसेक्शन में लेते हैं। देखिए कोई नंबर इसमें कॉमन है, कोई भी नंबर इन दोनों में कॉमन नहीं है। जो नंबर ए में आ गया वो कॉम्प्लीमेंट में नहीं आएगा, और जो कॉम्प्लीमेंट में आ जाता है वो ए सेट में नहीं आता, क्योंकि ए कॉम्प्लीमेंट हम वही लेते हैं जहाँ पे हम ए के एलिमेंट्स को स्किप कर देते हैं। ठीक है, तो ये आपके पास आ जाएगा नल सेट फाइव। तो थर्ड प्रॉपर्टी आती है A intersection A dash is equal to five. U आपके पास यूनिवर्सल सेट है, अगर मैं फाइव का कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करती हूँ, फाइव क्या होता है, नल सेट, इसमें कोई भी नंबर नहीं होता, तो फाइव का कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो यू के सारे एलिमेंट लेंगे जिसमें हम इसके नंबर छोड़ देंगे। अब इसमें कोई नंबर है ही नहीं जो इसके और इसके कॉमन आ जाए, तो ये हमारा कंप्लीट सेट you आ जाएगा, one two three four five six seven eight. ठीक है, तो फोर्थ प्रॉपर्टी क्या आ गई, फाइव का कॉम्प्लीमेंट करते हैं तो यूनिवर्सल सेट आ जाता है। नेक्स्ट is, if आप यू का कॉम्प्लीमेंट लेते हो, अगर हम फाइंड आउट करें you dash, you का कॉम्प्लीमेंट निकालें तो यू का कॉम्प्लीमेंट किसके अकॉर्डिंग निकालते हैं, यूनिवर्सल सेट यानी इटसेल्फ का कॉम्प्लीमेंट निकाल रहे हैं, तो हम क्या लेके चलेंगे, वो नंबर जो यू में नहीं होंगे, इसका मतलब हमें सारे नंबर स्किप करने पड़ेंगे, तो इसमें एक भी नंबर नहीं आएगा। ठीक है, यानी यू का कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं तो आंसर आता है five. Fifth property is U complement is equal to five. ये आपके पास कॉम्प्लीमेंट्स की प्रॉपर्टीज हैं और Venn Diagram बता दिया यहाँ पे हमने कॉम्प्लीमेंट के ऑफ ए सेट। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, If A subset B then A complement, हम ये निकाल रहे हैं सारे by Venn diagram, Venn diagram, ठीक है, ये आपको फाइंड आउट करना है। चलिए हमारे पास दे रखा है ए सबसेट है बी का, यानी बी हमारा बड़ा सेट है, बी हमारा ये सेट हो जाएगा, ए हमारा ये सेट हो जाएगा, इसका सबसेट है। Then A complement निकालते हैं तो हमारे पास ये पूरा पोर्शन आ जाएगा बाहर वाला, ये हो गया हमारा ए कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। If A is not a subset of B, अगर ए बी का सबसेट नहीं है then A complement कैसे निकालेंगे? ये हमने उठाया था बी, हम कह रहे हैं कि ए बी का सबसेट है ही नहीं, तो ए हमारा इसके अंदर लाई नहीं करेगा, तो ए सेट हमारा कहीं ना कहीं इससे बाहर होगा, हमने ए सेट ले लिया। अब हम कह रहे हैं कि ए कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करेंगे, तो ए कॉम्प्लीमेंट का क्या मतलब हुआ कि हम बी के वो एलिमेंट उठाते हैं, यानी जो बड़ा सेट होता है, यूनिवर्सल सेट होता है, उसके हम वो एलिमेंट उठाएंगे जो ए में नहीं होंगे, तो इसके अंदर सारे ए के एलिमेंट निकाल देंगे तो बचा क्या, फाइव। तो हमारे पास बाय Venn Diagram अगर हम शो करते हैं तो यहाँ से आता है हमारे पास फाइव। चलिए next is Venn diagram of union and intersection. अच्छा, इससे पहले देखो, अगर ए सेट आपके पास दे रखा है one two three four five and B set दे रखा है three four five six seven, इसको Venn Diagram में कैसे शो करेंगे? A is a subset of U and B is also subset of U. U हमारा है यूनिवर्सल सेट, ठीक है। इसमें कह रहा है कि ए और बी, जब भी आप Venn Diagram बनाते हो तो यहाँ पे आपको ए और बी के नंबर देखने पड़ेंगे, ठीक है। अगर कॉमन एलिमेंट आते हैं, देखो इसमें common element three four five three four five, तो हम इन दोनों सेट्स को कट कर देंगे, ए बी, इन दोनों को आपस में कट करवा देंगे। तो इसके एलिमेंट लिखोगे तो कैसे लिखोगे, जो कॉमन नंबर है वो कॉमन पोर्शन में आएंगे थ्री फोर फाइव, क्योंकि जब भी हम इनको लिखते हैं तो हमारे पास नंबर एक ही बार इंक्लूड होने चाहिए। ए में क्या बचा, वन टू, वन और टू, तो ए के कंप्लीट हो गए, one two three four five complete set. B में three four five six seven, three four five three four five six seven, तो हमारा बी सेट भी कंप्लीट हो जाता है। तो इस तरह से हम लेते हैं नंबर्स को इन सेट में, ठीक है। अगर आपको Venn Diagram बनाना है यूनियन का, ए यूनियन बी, then कौन सा पोर्शन आता है इसके अंदर? यूनियन का मतलब क्या होता है कि हम दोनों के एलिमेंट्स को इकट्ठा ले लेते हैं। क्या बनेगी इसकी union, one two three four five six and seven, ये हमारे पास यूनियन आ गई, यानी हमारे पास सारे एलिमेंट आने चाहिए, तो one two three four five six seven complete sets आ जाएंगे।
तो ये जो हमने पोर्शन ब्लैक कर दिया ये आपके पास बन जाएगा ए यूनियन बी का Venn Diagram. अगर हम फाइंड आउट करें A intersection B, A intersection B that means common element, common element क्या क्या है इसके अंदर, three four five, three four five, three four five, U universal set, these are the common element है, three four five one two, ये हमारा ए सेट बना और सिक्स सेवन ये बी सेट है। अभी हमने कहा इंटरसेक्शन के लिए Venn Diagram बताइए कौन सा बनेगा, तो हम डायग्राम में क्या शो करेंगे, जो कॉमन एलिमेंट आते हैं, तो इस पोर्शन को हम ब्लैक कर देंगे, दिस सिर्फ यहाँ से और ये वाला पोर्शन ये निकल जाता है ए इंटरसेक्शन बी का Venn Diagram. ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं difference, difference of sets, difference of sets क्या होता है? Difference of sets A minus B या फिर आप निकालो B minus A. A minus B में कौन से नंबर आते हैं? X belongs to A, A के नंबर होते हैं, but X doesn't belongs to B. वो नंबर अगर कॉमन नंबर आते हैं दोनों में तो हम उन नंबर को स्किप कर देते हैं, यानी कि जो बी के नंबर ए के साथ कॉमन आ रहे हैं उनको हम निकाल देंगे, बाकी सारे ए के नंबर आ जाएंगे। बी माइनस ए करते हैं तो X belongs to B and X doesn't belongs to A. ठीक है, तो इसका आप निकालिए Venn Diagram. फर्स्ट हम फाइंड आउट करते हैं ए माइनस बी का यूनिवर्सल सेट, ए और बी अगर कॉमन एलिमेंट आते हैं तो हम इस तरह लेते हैं। ठीक है, if common element नहीं है कैसे, ए हम ले लेते हैं वन टू थ्री और बी सेट ले लेते हैं फोर और फाइव। अब इन दोनों सेट्स में कोई भी कॉमन नंबर नहीं है, तो जब इसका आप Venn Diagram बनाओगे तो आप ए को अलग लिखोगे, बी को अलग लिखोगे, क्योंकि इनमें कोई कॉमन नंबर नहीं है, दोनों सबसेट यूनिवर्सल सेट के लेते हैं, इसके अंदर आ जाएंगे। This is the A, this is the B, one two three and इसके अंदर है फोर फाइव। ठीक है, ये हम इसका एग्जाम्पल बता रहे हैं। तो ए माइनस बी हमें निकालना होता है। ए माइनस बी के अंदर किसके नंबर आते हैं? ए के नंबर आते हैं, डजेंट बिलोंग्स टू बी। इसमें अगर हम देखें तो कोई भी कॉमन नंबर नहीं है, तो ए माइनस बी में किसके नंबर आ जाएंगे? सारे ए के नंबर आ जाएंगे।
तो ये वाला पोर्शन जो ये सेट आपने ब्लैक ब्लैक किया है, ये हो जाएगा आपका ए माइनस बी पोर्शन। ठीक है, अगर हमारे पास कॉमन नंबर आ जाते हैं, ए एलिमेंट उठाया मैंने one two three four, B set ले लिया थ्री फोर फाइव। ठीक है, यहाँ पे हमने एक भी कॉमन नंबर नहीं लिया था। इफ हम कॉमन एलिमेंट अगर ले लेते हैं तो कॉमन वाले नंबर यहाँ आते हैं हमारे पास, ये set A set B, common number कौन से हैं, three and four, common portion में लिख दिए। This is one two three four A set complete and this is five, three four five B set complete. अब अगर हम ए माइनस बी निकालते हैं, ए माइनस बी क्या आता है हमारे पास, ए के नंबर आते हैं कॉमन नंबर्स को स्किप करके, तो थ्री फोर को छोड़ देंगे हम, बचा क्या वन टू। तो हमारे पास कौन सा पोर्शन आया, अब यहीं से देख लो आप, हमारे पास ए माइनस बी में वन और टू आना चाहिए, तो वन और टू किस पोर्शन में है, इस पोर्शन में, यानी जो बी के साथ कॉमन है पोर्शन उसको हम स्किप कर देंगे, ये आ जाएगा आपके पास ए माइनस बी। ठीक है, अगर कॉमन एलिमेंट है तो ये डायग्राम बनेगा, और अगर कॉमन एलिमेंट नहीं है तो ए माइनस बी का ये डायग्राम बनेगा। ठीक है, सेम टू सेम आप बी माइनस ए का बना सकते हो। अगर हम यहाँ से बी माइनस ए का फाइंड आउट करें तो कैसे बनाओगे, ए बी सेट हमें बनाना है बी माइनस ए का, तो ये ये हमारे पास बी के नंबर आते हैं, बी वाले पोर्शन को ब्लैक कर देंगे, बट जो कॉमन पोर्शन है उसको हम छोड़ देंगे। तो ये सेट आपके पास हो जाएगा B minus A. B minus A लेंगे तो बी के साइड वाले एलिमेंट उठाएंगे, और अगर ए माइनस बी करते हो तो ए के नंबर उठाते हैं, बी के साथ जो कॉमन है उसको छोड़ देते हैं। ठीक है, तो ये थे आपके पास डायग्राम डिफरेंट सेट के। Symmetric difference of a set sets अगर हम निकालते हैं, कैसे फाइंड आउट करते हैं, symmetric difference, symmetric difference of sets, ये आपके पास क्या होता है, this is the union of A minus B and B minus A, is the union of B minus A and A minus B. इसको हम सिमेट्रिक डिफरेंस को डिनोट करते हैं A symmetric difference with B. A और बी का अगर सिमेट्रिक डिफरेंस निकाल रहे हैं तो हम इस ट्रायंगल से शो करते हैं। ठीक है, इसको हमने कहा कि A minus B union with B minus A, तो ये आपके पास सिमेट्रिक डिफरेंस आ जाता है। अगर इसका डायग्राम में शो करें तो U universal set, A set, this is B set. हम पहले फाइंड आउट करेंगे A minus B, A minus B हमारा ये वाला पोर्शन हो जाएगा, ठीक है। फिर हम निकालते हैं B minus A, then B minus A, तिरछी लाइन से लगा लेते हैं इसके लिए भी, this is, ठीक है। अब हमें बोला गया कि इन दोनों की यूनियन कीजिए, इन दोनों Sets की यूनियन हमारे पास आता है सिमेट्रिक डिफरेंस। तो दोनों Sets की यूनियन करेंगे तो सारे एलिमेंट्स तो ये वाले आ जाएंगे, complete element of this set and complete element of this set. तो ये जो आपके पास ये वाला पोर्शन कंप्लीट और ये वाला पोर्शन, ये बन जाएगा A symmetric difference with B, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक हम उठाते हैं ए यूनियन ए। अगर हम ए की यूनियन ए के साथ करते हैं तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, ए सेट ही आएगा, ठीक है। A union with phi, answer क्या आता है, ए, क्योंकि बड़ा सेट ए है, फाइव में कोई नंबर नहीं होता, तो कंप्लीट सेट हमारा ए आ जाएगा यहाँ पे। Okay, A union with universal set complete हमारा यू आ जाता है। अगर आप दो सेट उठाते हो ए यूनियन बी, या तो आप इसको ऐसे लिखो या आप इसको ऐसे लिखो बी यूनियन ए, दोनों सेम चीज़ है, ठीक है। इसको बोलते हैं हम कम्यूटेटिव लॉ, कम्यूटेटिव लॉ, ठीक है। एक के साथ एक ही यूनियन की ए ही आंसर आ रहा है, इसको बोलते हैं आइडेम्पोटेंट, इधर लिख देते हैं आइडेम्पोटेंट लॉ, ठीक है। ए के साथ फाइव की यूनियन की आंसर क्या आएगा, ए, यानी कि ए के साथ किसकी यूनियन करें कि हमारा ए ही आ जाए। This is law of phi, law of phi, this is law of universal set, ठीक है। इसी तरह से हमारे पास आता है A union B union C. हम पहले इसको इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर इस ए के साथ यूनियन करेंगे। A union B union C, अगर आप लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड देखें तो पहले हमारे बी और सी पे ब्रैकेट है, इधर हमने ए और बी पे शिफ्ट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे A union B union C equal होता है A union B union C के, यानी पहले आप चाहे इसको सॉल्व करो कंप्लीट या फिर इसको सॉल्व करके फिर सी के साथ यूनियन करो, तो दोनों इक्वल होते हैं। इस ये लॉ होता है हमारा एसोसिएटिव, एसोसिएटिव लॉ, ठीक है, सेम टू सेम इंटरसेक्शन के लिए होता है, ए इंटरसेक्शन बी या फिर बी इंटरसेक्शन ए, दोनों आंसर सेम आएंगे आपके पास। ठीक है, ये हमारा कम्यूटेटिव लॉ हो गया। A intersection B intersection C, A intersection B intersection C, this is the associative law. हमने यहाँ पे ब्रैकेट को एसोसिएट कर दिया है, ये एसोसिएटिव लॉ हो जाएगा। ए इंटरसेक्शन फाई, ए के साथ फाई के इंटरसेक्शन करोगे क्या आंसर आएगा, फाई आएगा, क्योंकि हमें कॉमन एलिमेंट उठाते हैं और कॉमन एलिमेंट इन दोनों में कोई नहीं है क्योंकि हमारे पास फाइनल सेट है। ए की इंटरसेक्शन अगर आप ए के साथ करते हो तो आंसर हमारा ए ही आता है, ये आ जाएगा आपके पास आइडेम्पोटेंट लॉ। ठीक है, और ए की इंटरसेक्शन अगर आप यूनिवर्सल सेट के साथ करते हो तो हमारे पास आंसर आएगा A, set of universal set. ठीक है, चलो नेक्स्ट देखिए, इसमें यूनियन और इंटरसेक्शन अगर कॉमन प्रॉपर्टी ऑपरेशन हम लगाते हैं ए बी सी सेट्स पे तो कौन सा लाभ हमारे पास बनता है, A union B intersection C. इसको जब आप ओपन करते हो तो ए जो ये आपके पास ऑपरेशन है दोनों के साथ अप्लाई होगा, A union B, A union C, और इनके बीच में जो आएगा वो ऑपरेशन आएगा इंटरसेक्शन ए यूनियन सी। ठीक है, इसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। अब इसका हमें बनाना है Venn Diagram. चलिए देखिए, पहले हम उठाते हैं left hand side. Left hand side आपके पास गिवन है A union B intersection C. U is a universal set, set A B and C, A B and C. First हम सॉल्व करते हैं ब्रैकेट वाले पोर्शन को। हमारे पास गिवन है बी इंटरसेक्शन सी, तो बी और सी का जो कॉमन पोर्शन है इंटरसेक्शन के लिए हम यहाँ पे डिनोट कर लेते हैं कि जो इंटरसेक्शन अगर हम लेके चलते हैं तो हम लगाएंगे हॉरिजॉन्टल लाइंस, ठीक है, और अगर यूनियन लेके चलते हैं तो हम लगाएंगे वर्टिकल लाइंस। तो अब हमें इंटरसेक्शन निकालना है यहाँ पे बी इंटरसेक्शन सी, तो इन दोनों के अगर हम इंटरसेक्शन निकालते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन से शो करेंगे। कौन सा पोर्शन कॉमन आ रहा है, ये सेट हमारा बी है, ये सेट हमारा सी है। ए से हमें कोई मतलब नहीं है, सिर्फ दोनों का पोर्शन देखते हैं हम। तो यहाँ पे हम हॉरिजॉन्टल लाइन लगा देंगे, तो ये हमारा बी और सी का कॉमन पोर्शन आ जाएगा। ठीक है, फिर हमें यूनियन करना है ए के साथ, A union B intersection C, B intersection C ये हो जाएगा, और ए के साथ यूनियन करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ए हमारा कहाँ कहाँ तक का सेट है, ये वाला सेट है, पूरा सेट ए, और यूनियन करना है बी के साथ, Union, union में क्या आता है आपके पास, सारे नंबर हम ए के उठाते हैं, complete set A and B intersection C जो पोर्शन हमारे पास निकल के आया है, ठीक है। अब हम करते हैं right hand side solve. Right hand side, right hand side पे आपके पास क्या गिवन है, A union B and A union C. ये सेट हमने लिया universal set B and C. हमें पहले सॉल्व करना है ए यूनियन बी और फिर सॉल्व करना है ए यूनियन सी। तो ए यूनियन बी अगर हम लेके चलते हैं तो हमारा क्या बनेगा, यहाँ से यूनियन के लिए हमने लाइंस लिए वर्टिकल, ठीक है। तो आप वर्टिकल लाइन शो करोगे जब आप ए यूनियन बी निकालते हो, तो ए यूनियन बी के लिए पूरा सेट हमारा ए हो जाएगा और कंप्लीट सेट बी हो जाएगा। This is the B set, okay. फिर कह रहा है कि ए यूनियन सी कीजिए, ए के साथ सी की यूनियन, ये हमारा पूरा सेट ए है, ये हमारा बी सी सेट है, तो यूनियन दिखा रहे हैं तो वर्टिकल लाइंस लेके चलेंगे, ठीक है। फिर कहता है कि इन दोनों सेट्स की कीजिए इंटरसेक्शन। अभी तो कंप्लीट ए यूनियन बी निकाला हमने, ए यूनियन बी हमारे पास कंप्लीट हो गया। फिर हमें ए यूनियन सी निकाला तो ये कंप्लीट आ गया। अब हम कह रहे हैं कि इनकी इंटरसेक्शन कीजिए, ये जो सेट आया है, ये जो सेट आया है, तो इनमें कॉमन पोर्शन कौन सा बनेगा, कॉमन पोर्शन ए सेट दोनों के साथ आ रहा है, this is ये, और जो कॉमन पोर्शन आपके पास आ रहा है बी यूनियन सी का, ये कॉमन पोर्शन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए इसमें अगर इसमें देखते हैं हम तो इसमें हमारा ये ब्लैक पोर्शन बना था, इसमें हमारे पास ये वाला ब्लैक पोर्शन बन रहा है। इन इनको हम इंक्लूड नहीं करेंगे क्योंकि हमें चाहिए इन दोनों सेट्स की इंटरसेक्शन, ठीक है। तो ये हमारे पास हो जाएगा Venn diagram. Next distributive law आप सेकंड तरीके से भी कर सकते हो, ऑपरेशंस को इंटरचेंज करके। इंटरचेंज कैसे करना है, ए यहाँ पे यूनियन आप इंटरसेक्शन अप्लाई कर दोगे, यहाँ पे इंटरसेक्शन है यूनियन आ जाएगा, ठीक है। तो इसको ओपन करोगे तो कैसे करते हैं, A intersection B, ए के साथ बी की इंटरसेक्शन, ऑपरेशन बीच में हमारे पास यू और ए के साथ सी की इंटरसेक्शन। ठीक है, ये भी इसके इसी तरह से इसका डायग्राम बनेगा। लेफ्ट हैंड साइड उठा के चलेंगे, पहले हम इसको सॉल्व करेंगे, फिर ए के साथ, फिर हम इसको सॉल्व करते हैं, फिर इसको सब ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, फिर दोनों सेट्स की यूनियन उठाते हैं। चलिए एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। One point five first question आपके पास गिवन है, U is the universal set, one से लेकर नाइन तक नंबर दे रखे हैं, set A, set B and set C given है। आपको फाइंड आउट करना है ए कॉम्प्लीमेंट। ए कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? अभी हमने बताया कि यू के वो एलिमेंट जो हम जिसमें से हम ए के निकाल देते हैं, तो one two three four, one two three four, चार एलिमेंट छोड़ देंगे, बाकी के एलिमेंट आ जाएंगे ए कॉम्प्लीमेंट में, five six seven eight nine. B complement निकालते हैं तो बी कॉम्प्लीमेंट के लिए हम बी सेट को उठाएंगे, यू में से बी के नंबर्स को निकाल दीजिए, टू फोर सिक्स एट, इनको निकाल देंगे तो हमारे पास एलिमेंट you के आ जाएंगे one three five seven nine. ठीक है, ए यूनियन सी कॉम्प्लीमेंट, तो पहले आपको ए यूनियन सी निकालना पड़ेगा, तो ए यूनियन सी क्या आ जाएगा यहाँ से, अगर हम फाइंड आउट करते हैं A union C, A union C set क्या बनेगा, ए की और सी के union, one two three four, three four दोनों में कॉमन आ रहा है, थ्री फोर आगे उठा लेंगे हम फाइव एंड सिक्स, ये आपके पास बन गया ए यूनियन सी। फिर हमें निकालना है इसका कॉम्प्लीमेंट। अब हम इसका कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो इन नंबर्स को यू में से स्किप कर देंगे, तो यू के वो नंबर उठाइए जो इसमें नहीं है। ठीक है, तो मतलब जो कॉमन नंबर है one two three four five six, शुरू वाले सारे नंबर छोड़ के कॉम्प्लीमेंट में आ जाएगा सेवन एट नाइन। ठीक है, फिर चाहिए हमें ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, तो पहले आप निकालिए A union B, A union B यानी ए और बी के union, then one two three four, two four two four हमारे पास ऑलरेडी आ चुके हैं, सिक्स एंड एट, ये बन गया आपके पास ए यूनियन बी। अब हमें इसका कॉम्प्लीमेंट चाहिए तो यू के एलिमेंट उठाए, देखिए one two three four six eight, one two three four six and eight, इनको हम छोड़ देंगे, बाकी बच गए फाइव सिक्स और नाइन, ये आपके पास आ जाएगा कॉम्प्लीमेंट में फाइव सिक्स नाइन। ठीक है, इस तरह से आपको पहले इनको सॉल्व करना है, फिर कॉम्प्लीमेंट सॉल्व करना है। ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट, ए कॉम्प्लीमेंट हमारे पास ये आ गया था, अब हमें इसका दोबारा कॉम्प्लीमेंट करना है तो हम you set के वो नंबर उठाएंगे जो five six seven eight nine को स्किप करके, तो इसमें से हमारे पास देखिए पाँच छः सात आठ नौ, इनको छोड़ देंगे, वन टू थ्री फोर ये आ जाएंगे। कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं, किसके इक्वल आता है, इटसेल्फ ए सेट के इक्वल आ जाता है। ए सेट हमारा यही है। ठीक है, B minus C complement, B minus C के कॉम्प्लीमेंट के लिए पहले आपको B minus C find out करना पड़ेगा, तो बी माइनस सी, बी में से सी के एलिमेंट माइनस कर दो, कॉमन नंबर देख लीजिए फोर and six, ये कॉमन नंबर है। तो बी माइनस सी में क्या आता है, बी के वो नंबर उठाते हैं जो सी में नहीं है। टू फोर सी में है, हमने माइनस कर दिया, फिर हमारे पास सिक्स नहीं लेना, सी सिक्स भी सी में है वो भी हम माइनस कर देंगे, फिर आ जाएगा एट। ये सेट हमारा आ गया बी माइनस सी। अब हमें इसका कॉम्प्लीमेंट चाहिए, तो कॉम्प्लीमेंट के लिए हम यूनिवर्सल सेट के पास चलते हैं। टू एंड एट, टू और एट को छोड़ दीजिए, बाकी सारे नंबर आ जाएंगे कॉम्प्लीमेंट में। One three four five six seven and nine, ये आपके पास बन जाएगा B minus C complement. Question number second आपके पास गिवन है U universal set, set A B C and D. आपको इसके कॉम्प्लीमेंट्स फाइंड आउट करने हैं। ए कॉम्प्लीमेंट वही सेम टू सेम पीछे वाले जैसा, ए बी सी, इन नंबर्स को छोड़ देंगे यूनिवर्सल सेट में से, बाकी नंबर आ जाएंगे कॉम्प्लीमेंट में। D E F G H. B complement D E F G, ये नंबर निकाल दीजिए, D E F and G, ये नंबर छोड़ देंगे, कॉम्प्लीमेंट में आ जाएगा A B C and H. Third is C complement, C में नंबर दे रखे हैं A C E G, A C E and G, in numbers को छोड़ देंगे, सी कॉम्प्लीमेंट में आ जाएगा B D F and H. Same to same D complement निकाल सकते हो, F G H A, F G H A, in number को स्किप स्किप करके बी सी डी ई आपके पास, ये आपके आंसर्स आ जाएंगे। ठीक है, ये थे कॉम्प्लीमेंट ऑफ Sets. बाकी एक्सरसाइज हम कल की वीडियो में करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।